इस पुर्वाइशर्मा एंड़ वी टेक इंग्लिश चैप्टर शेप्टर इस स्टे सेफ ओके सो आज मैं आपको इंग्लिश का चैप्टर शेप्टर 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 कर रही हूं इस हमें कैसे सेफ रह ना ची है हमारा first question है how should we switch on lights आपको भी पता है पीटा जब बहुत बार ऐसा होता है कि हम लोग जब lights on करने जाते हैं हमें current लग जाता है शौक लग जाता है कैसे लगता है क्यों लगता है क्यों हम लोग safe नहीं रहते हैं ठीक है तो first question है how should we switch on lights हमें lights को on कैसा करना चीह है We should wear slippers, हमें सबसे पहले slippers पहनना चाहिए and dry our hands to sit on the lights और हमारे जो hands होते हैं, मतलब हमारे हाथ होते हैं, उसे सुखा रखना चाहिए, गीले नहीं होना चाहिए अगर हमने slipper पहन रखी हैं, हमारे hands dry हैं, तो हमें कुछ भी नहीं होगा, हमें बिल्कुल भी shock या current कुछ नहीं लगेगा ठीके, लेकिन अगर हमारे हाथ कीले हैं, तो हमें current लग सकता है Second question is, how many colors are there in a traffic light? जो traffic lights होती है, है ना, जिसे आप आपके ममी पापा के साथ घूमने जाते हैं, कि आपने देखा होगा traffic light signals होते हैं, तो वो signals जो बने वे होते हैं, तो उसमें जो traffic light होती हैं, उसमें कितनी lights होती हैं, तो कितनी lights होती हैं, three lights होती हैं, एक होती है red, एक होती है yellow और एक होती है green तो कितनी होती है three lights कितनी होती है three lights next question है what are the rules for crossing a road जब हम लोग road को cross करते हैं तो हमें कैसी rules को follow करना चाहिए always look right हमेशा पहले right में देखो left फिर left में देखो and then right फिर वापिस right उसके बाद आपको cross करना चाहिए है ना अगर आप जब भी road cross करते हैं पहले आपको right में देखना है फिर आपको left में देखना है again आपको right में देखना है उसके बाद आपको road को cross करना है next question है what will happen if you don't follow traffic rules जब आप traffic rules को follow नहीं करते हैं तो क्या होता है you will be unsafe on the road आप अगर traffic rules को follow नहीं करोगे है ना तो आपको क्या problem आएगी आप safe नहीं होगे अपका accident हो सकता है है ना तो हमेशा हमें traffic rules को follow करना चाहिए क्योंकि वो हमारी safety के लिए बना है कि हमें कोई भी problems ना है हमें कोई harm ना हो इसके लिए traffic rules बने है तो हमें उसे follow करना चाहिए ओके अगें आपको explain करियों first question है how should we switch on the lights हमें lights कैसे on करना चाहिए we should wear slippers हमें slippers पैनना चाहिए and dry our hands to switch on the lights और lights on करते time हमारे जो हाथ होते हैं वो ड्राय होने चाहिए how many colors are in a traffic light traffic lights में किते color होते हैं तो there are three lights कितनी lights होती है three lights third question है what are the rules for crossing a road road cross करने के कैसे rules होते हैं always look right सबसे पहले right में देखो left फिर left में देखो and then right फिर वापस right में देखो फिर आपको road cross करना चाहिए next question है what will happen if you don't follow traffic rules अगर आप traffic rules को follow नहीं करते हो तो आपके साथ क्या हो सकता है you will be unsafe on the road आप road पे हमेशा unsafe रोगे मतलब सुरक्षित नहीं रोगे okay so I hope you understand all of you thank you have a nice day नहीं पोड़े